गुड मॉर्निंग। आज मैं आपको कक्षा तीन का हिंदी विषय पढ़ाने जा रही हूँ। उसमें आज पाठ हम देखेंगे हमारा पंद्रह। पाठ पाँच पंद्रह हमारा है प्यार भरा खत। क्या है? पाठ पंद्रह हमारा प्यार भरा खत। पाठ चौदह मैंने आपको पूरा कंप्लीट करा दिया है। आज पाठ पंद्रह देखेंगे, प्यार भरा खत संकलित। चलो अब पाठ पंद्रह हम पढ़ेंगे, प्यारी बिटिया खुश रहो। क्या है? प्यारी बिटिया खुश रहो। तुम्हें पत्र पढ़कर आश्चर्य तो अवश्य होगा कि इस बदलते हुए आधुनिक युग में जहाँ विज्ञान के बाद एक सफलता के शिखर सर करता जा रहा है, मैं तुम्हें टेलीफोन करने के बजाय पत्र लिख रहा हूँ। मैं तुम्हें एक बहुत ही रोचक बात बताना चाहता हूँ, इसलिए मैंने सोचा कि टेलीफोन से की गई बात कुछ समय के पश्चात भूलने की संभावना रहती है, परंतु पत्र को बार बार पढ़कर भी समझ सकते हैं। तो देखो, ये खत जो है वो लिख रहे हैं अपनी बिटिया को। और देखो उसने, उन्होंने क्या लिखा है, पत्र पढ़कर आश्चर्य होगा कि आधुनिक में जहाँ विज्ञान एक सफलता के बाद शिखर पर जा रहा है, तो तुम्हें भी टेलीफोन की बजाय पत्र लिखना, तुम्हें टेलीफोन की बजाय पत्र लिख रहे हैं, क्योंकि यह रोचक बात बताना चाहते हैं। तो देखो टेलीफोन पे इस बात की गई हो हम कुछ टाइम में भूल जाते हैं, परंतु पत्र को बार बार पढ़ने से वो बात हमको याद रहती है। पिछले हफ्ते मैं कर्नाटक गया था, वहाँ मैंने चंदन के वृक्ष को देखा। इसी राज्य वृक्ष की बात मैं तुम्हें बताऊंगा। उसके पापा क्या बोलते हैं, मैं पिछले हफ्ते में कर्नाटक गया था, वहाँ चंदन के वृक्ष बहुत ज़्यादा थे, तो मैं उनकी बात आपको बताने जा रहा हूँ। चंदन मध्यम आकार का और बहुत ही धीमी गति से बढ़ने वाला वृक्ष है। यह लगभग तीस वर्ष में पककर तैयार होता है। इसकी उम्र लगभग 125 वर्ष की होती है। चंदन एक सदाबहार वृक्ष है। यह अपने आपस यह अपने आसपास के वृक्षों को पनपते नहीं देता है, क्योंकि यह उनकी जड़ों से पोषण प्राप्त करता है। तो देखो चंदन के वृक्ष के बारे में बताया गया, लगभग यह तीस वर्ष में पकता है। इसकी उम्र लगभग 125 वर्ष की होती है। चंदन एक सदाबहार वृक्ष होता है और यह अपने आसपास किसी वृक्ष को पनपने नहीं देता है। चंदन की मुख्य विशेषता है कि केवल इसकी लकड़ी से ही सुगंध होती है, इसके फल, फूल, बीज आदि में सुगंध नहीं होती है। चंदन की लकड़ी में क्या होती है? सुगंध होती है। इसके फल, फूल, बीज में सुगंध नहीं होती है। चंदन के वृक्ष पर वृक्ष वर्ष में दो बार खिलते हैं। क्या है? चंदन के वृक्ष वर्ष में दो बार खिलते हैं, एक जून जून से सितंबर के बीच और दूसरा नवंबर से फरवरी के बीच खिलते हैं। इसके फूल छोटे छोटे गुच्छे गुच्छे वाले और गुलाबी रंग के होते हैं। इसके फूल कैसे होते हैं? छोटे छोटे और गुच्छे वाले गुलाबी रंग के होते हैं। इस पर बैंगनी रंग की आभा होती है। इस पर क्या होती है? बैंगनी रंग की आभा होती है। फूलों के बाद इसके वृक्ष पर फल भी फल भी वृक्ष फल भी फल भी वर्ष में दो बार आते हैं। क्या है? इसके वृक्ष पर फल भी दो बार आते हैं। ये फल छोटे छोटे और गोलाकार में होते हैं। ये फल किसमें होते हैं? छोटे छोटे और गोल गोल आकार में होते हैं और ये गुद्देदार होते हैं। गुद्देदार यानी मुलायम होते हैं। इनकी गुठलियाँ बहुत सी छोटी होती है। क्या है? इनकी गुठलियाँ क्या होती है? बहुत सी छोटी होती है। इन गुठलियों में से गाढ़े लल, गाढ़े लाल रंग का तेल निकलता है। इन गुठलियों में से कैसा तेल निकलता है? लाल रंग का तेल निकलता है। चंदन एक बहुत ही उपयोगी वृक्ष है। चंदन बहुत ही उपयोगी वृक्ष है। इसकी लकड़ी और लकड़ी में से निकला हुआ तेल अनेक अनेक कामों में उपयोगी है। क्या है? इसकी इसकी लकड़ी से जो तेल निकला हुआ होता है वो हमारे अनेक कामों में उपयोगी होता है। चंदन के तेल से आयुर्वेदिक औषधियाँ बनाई जाती है। चंदन के तेल से क्या होता है? आयुर्वेदिक औषधियाँ बनाई जाती है। इससे यूनानी दवाएँ तैयार होती हैं। साथ ही साथ इसका दैनिक जीवन भी, दैनिक जीवन में भी उपयोग होता है। क्या है? चंदन के यूनानी दवाई बनाई जाती है और उसका दैनिक उपयोग भी हुआ जाता है। गर्मियों में मौसम में चंदन के तेल में एक बूंद का, एक बूंद का दूध के साथ सेवन करने से लू प्रकोप शांत हो जाती है। शरीर पर चंदन का तेल लगाने से या चंदन की लकड़ी को पानी में घिस कर उसका लेप लगाने से घमौरियाँ में राहत मिलती है। प्राय चंदन से तैयार की गई औषधियों का दो प्रकार से प्रयोग किया जाता है। क्या है? दो प्रकार से प्रयोग किया जाता है। कुछ औषधियों का उपयोग लेप, मलहम या पाउडर के रूप में किया जाता है एवं कुछ औषधियों का उपयोग शहद शहद, पानी, दूध आदि के साथ गोली, चटनी, शरबत आदि के रूप में सेवन किया जाता है। तो इस तरह से क्या है, ये हमारे चंदन के वृक्ष के उपयोग हैं। फिर देखो, चंदन की सहायता से सिर दर्द, फोड़े, फुंसी, नाक में फुंसी, मुहासे या शरीर पर स्थिति, शरीर पर स्थित किसी भी घाव को ठीक करने में त्वचा को कांतिमय बनाया जाता है। तो चंदन हमारे लिए बहुत ही उपयोगी है। चंदन का वृक्ष मुख्य रूप से कर्नाटक और उसके आसपास के क्षेत्रों में पाया जाता है। क्या है? चंदन का वृक्ष मुख्य कर्नाटक और उसके क्षेत्रों के आसपास पाया जाता है। यह मूल रूप से पथरीली और पहाड़ी क्षेत्र में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? यह मूल रूप पथरीली और पहाड़ी क्षेत्रों में पाया जाता है। यह वृक्ष भारत के अन्य राज्यों में भी पाया जाता है, परंतु दक्षिण भारत में पाए जाने वाले चंदन के वृक्षों की लकड़ी अधिक तेल वाली और सुगंधित होती है। क्या है? दक्षिण भारत में पाए जाने वाले चंदन के वृक्षों की लकड़ी क्या होती है? अधिक तेल वाली और सुगंधित होती है। चंदन की लगभग दस जातियां होती है। चंदन की कितनी जातियां होती है? दस जातियां होती है। उनमें से सफ़ेद चंदन अधिक सबसे माना जाता है।
भा, भारत में चार चार तरह के चंदन के वृक्ष पाए जाते भारत में चार तरह के चंदन के वृक्ष पाए जाते हैं। सफ़ेद चंदन, पीला चंदन, लाल चंदन और कुचंदन। क्या है? चार वृक्ष पाए जाते हैं। विद्वानों का मानना है कि सफ़ेद चंदन और पीला चंदन एक ही है। सफ़ेद चंदन और पीला चंदन एक ही है तथा लाल चंदन और कुचंदन एक है। चंदन के बारे में तुम खुद पढ़कर अपने मित्रों और छोटे भैया को भी बताना। पापा क्या बोल रहे हैं? चंदन के बारे में पत्र लिखा था बेटिया को तो पापा उसको बोल रहे हैं तुम अपने छोटे भाई को और उन सबको बताना पढ़ के। हमारे आसपास पाई जाने वाली वनस्पतियाँ, पेड़ पौधे हमारे लिए कितने उपयोगी है, यह तुम्हें समझ में आ गया होगा। गर्मियों में चंदन का दूध के साथ सेवन करना मत भूलना। क्या है? गर्मियों में चंदन का दूध के साथ सेवन करना मत भूलना। तुम्हारे पत्र का इंतजार रहेगा। तो बच्चों ये पाठ अपने पढ़ा, प्यार भरा खत, ये पाठ हमने पढ़ा है। इस पाठ को पढ़ के इसके आधार पर अब हमको स्वाध्याय करना है। तो शब्दार्थ देखो, पत्र चिट्ठी, आश्चर्य अचरज, आधुनिक नया, रोचक रुचिपूर्ण, पश्चाताप तो बाद, वृक्ष तो पेड़, वर्ष तो साल, बारहमासी सदाबहार हमेशा फलने फूलने फलने वाला, सुगंध महक, गुठली फल का बीज, मौसम ऋतु, औषधि दवाइयाँ, हफ्ता सप्ताह, पना पनपना बढ़ाना बुद्धि करना। अब देखो यहाँ पे मुहावरे हैं, शिखर सर करना तो क्या आएगा? ऊंचाई पर पहुंचना या जीतना। अब अभ्यास करेंगे, एक वाक्य में उत्तर देना है। यह पत्र किसने किसको लिखा है? तो अजय ने अजय ने अपनी बेटी को लिखा है। किसने लिखा है? अजय ने अपनी बेटी को लिखा है। प्रश्न नंबर दो, चंदन का वृक्ष कितने वृक्ष में पकता है? कितने वर्ष में पकता है? तो तीस वर्ष में। कितने? तीस वर्ष में। चंदन का वृक्ष कौन सा भाग सुगंधित होता है? तो छठा भाग सुगंधित होता है। चंदन के वृक्ष पर कितनी बार फूल खिलते हैं? तो दो बार। कितनी बार? दो बार। प्रश्न नंबर दो, सही विकल्प चुनकर खाली जगह भरिए। तो पहला, चंदन कर्नाटक में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? कर्नाटक में पाया जाता है। दूसरा, चंदन की लकड़ियों में सुगंध होती है। क्या है? चंदन की लकड़ियों में सुगंध होती है। तीसरा है, चंदन के फल की गुठली छोटी होती है। चंदन के फल की गुठली कैसी होती है? छोटी होती है। चंदन का फल गुद्देदार होता है। क्या है? चंदन का फल गुद्देदार होता है। अब प्रश्न नंबर तीन समझकर लिखिए। तो उपयोगी अनुपयोगी, तो क्या है? बड़ा छोटा, गुद्देदार तो मुलायम आएगा, यहाँ शुष्क लिखा है, ये खुट्टा है, मुलायम आएगा। सुगंध दुर्गंध, धीमा तेज। अब देखो प्रश्न के उत्तर है एक एक वाक्य में। चंदन का फल कैसा है? गोल और गुद्देदार है। क्या है? गोल और गुद्देदार है। चंदन का वृक्ष कहाँ पाया जाता है? तो कर्नाटक में। कहाँ पाया जाता है चंदन का वृक्ष? कर्नाटक में।
तीसरा है चंदन की लकड़ी में से क्या निकलता है? तो चंदन की लकड़ी में से क्या निकलता है? तेल निकलता है। फिर चौथा है चंदन के फूल किस रंग के होते हैं? चंदन के फूल किस रंग के होते हैं? तो गुलाबी रंग के होते हैं। किस रंग के? गुलाबी रंग के। चंदन के कितने प्रकार होते हैं? चार प्रकार। कितने होते हैं? चार प्रकार के होते हैं। अब देखो एक या दो तीन वाक्यों में उत्तर लिखने हैं तो बच्चों ये मैं आपको स्वाध्याय पोथी में करवा दूंगी। अब प्रश्न नंबर तीन वाक्य पूर्ण कीजिए। तो पहला है शरीर पर चंदन का तेल लगाने से घमौरियों में राहत मिलती है। क्या है? शरीर पर चंदन का तेल लगाने से घमौरियों में राहत मिलती है। दूसरा, चंदन के तेल की एक बूंद दूध के साथ लेने से लू का प्रकोप शांत हो जाता है। क्या है? लू का प्रकोप शांत हो जाता है। तीसरा है चंदन के फूल जून से सितंबर एवं दूसरा नवंबर से फरवरी तक होता है। चौथा है चंदन की विशेषता है कि केवल लकड़ी सुगंधित होती है, केवल इसकी लकड़ी सुगंधित होती है। प्रश्न नंबर चार है समझकर लिखिए। तो राष्ट्रीय फूल कमल, फिर राष्ट्रीय फल आम, राष्ट्रीय वृक्ष बरगद, राष्ट्रीय धान्य गेहूं, राष्ट्रीय पक्षी मोर, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा, फिर राष्ट्रीय गीत जनगणमन, राष्ट्रीय प्राणी वाघ। तो इस तरह से हमको ये कंप्लीट करना है। अब देखो यहाँ पे उदाहरण के प्रश्न नंबर चौथे का ब है, उदाहरण के अनुसार लिखनी है। मेरे मामा की चिट्ठी आई है, पत्र, मेरे मामा का पत्र आया है। क्या है? मेरे मामा का पत्र आया है। दूसरा है उसे पत्र देखकर आश्चर्य हुआ। तो क्या है? उसे पत्र देखकर अचरज हुआ। क्या हुआ? अचरज हुआ। अब तीसरा है बारहमासी पौधे पर हमेशा फूल रहते हैं। क्या है? बारहमासी पौधे पर हमेशा फूल रहते हैं। तो सदाबहार पौधे पर हमेशा फूल रहते हैं। चौथा है चंदन हर मौसम में हरा भरा रहता है। तो क्या है? चंदन हर ऋतु में हरा भरा रहता है। चंदन क्या है? हर ऋतु में हरा भरा रहता है। पांचवा, चंदन की लकड़ी में महक होती है। तो चंदन की लकड़ी में सुगंध होती है। अब क दिए गए पत्र के चित्र के उत्तर लिखने हैं। तो अब हमको यहाँ पे देखो क्या दिया है, यह पत्र किसने लिखा है, यह पत्र किसने लिखा है? तो दीपक ने। किसने लिखा है? दीपक ने लिखा है। इसके ऊपर हमको ये प्रश्न के उत्तर करने हैं। तो यह पत्र किसने लिखा है? दीपक ने। फिर दूसरा, यह पत्र किसको लिखा गया है? तो रुद्र को। किसको लिखा गया है? रुद्र को। तीसरा, यह पत्र कहाँ से भेजा गया है? गुजरात से। क्या यह पत्र कहाँ से भेजा गया है? गुजरात से। चौथा है, रुद्र कहाँ रहता है? तो सेक्टर सात, दो सौ तेईस, सुवास सु, सुसान लोक, नई दिल्ली में रहता है। तो देखो बच्चों, आज मैंने आपको पाठ पंद्रह जो है प्यार भरा खत वो आपको पढ़ा दिया और उसका स्वाध्याय भी मैंने आपको करा दिया है। तो आपको अब अगले पीरियड में मैं ये आपको स्वाध्याय पोथी में कराऊंगी, ठीक है बच्चों। आज के लिए मैं इतना ही पढ़ाऊंगी, आगे के वीडियो में आगे पढ़ाऊंगी, ठीक है बच्चों। Thank you.